Hey guys, welcome back to another video. तो गाइस आज के वीडियो में मैं आपको ColorOS7 को Poco F1 पर इंस्टॉल करके दिखाने वाला हूं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए गाइस स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो जैसे कि गाइस आप यहाँ पर देख ही सकते हैं, मैंने Poco F1 पर पहले से ही ColorOS7 को यहाँ पर इंस्टॉल करके रखा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको इसके फीचर के बारे में और बग्स के बारे में जानकारी दे देता हूँ, उसके बाद इसको कैसे इंस्टॉल करना है वो भी बता दूंगा। तो गाइस अगर हम बात करते हैं इसके वर्जन की, तो यहाँ पर आपको ColorOS का 7वां वर्जन मिल रहा है। अगर गाइस हम बात करते हैं इसके एंड्रॉयड वर्जन की, तो यहाँ पर आपको एंड्रॉयड 10 का सपोर्ट इस रोम के साथ देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी पैच आपको 2020 का जनवरी महीने का इस रोम में मिल जाएगा। अभी गाइस मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या वर्क कर रहा है, क्या क्या वर्क नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर गाइस अगर हम बात करते हैं वोल्टी की, तो वोल्टी वर्क कर रहा है, यानी कि आप इसके अंदर जियो सिम वगैरह यूज़ कर सकते हैं। पर गाइस यहाँ पर वीडियो कॉलिंग इसके अंदर वर्क नहीं करता, तो वीडियो कॉलिंग का आपको इस रोम के अंदर प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। उसके बाद गाइस इसके अंदर कोई भी आपको प्री इंस्टॉल कैमरा नहीं मिलता। इसके अंदर आप जी कैम को जैसे ही इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो इस तरीके से एक एरर आ जाएगा, तो इसके अंदर आप कैमरा वगैरह यूज़ नहीं कर सकते। उसके बाद गाइस अगर हम बात करते हैं गूगल प्ले स्टोर वगैरह की, तो इसके अंदर आपको ये सब प्री इंस्टॉल नहीं मिलता है। पर जैसे ही आप इसको मैन्युअली इंस्टॉल करके ओपन करेंगे तो इस तरीके से एक वाइट सा स्क्रीन आ जाएगा, या फिर आपको यहाँ पर साइन इन का प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो ये सब वर्क्स आपको इस रोम के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी गाइस इसके अंदर फीचर की बात करें तो यहाँ पर डार्क मोड वगैरह आपको इसके अंदर मिल जाता है, ये सब कुछ वर्क करता है। इसके अंदर आपको टूल्स भी मिल जाता है ColorOS7 के। यहाँ पर साइड में आपको साइड बार भी देखने को मिल जाता है MIUI की तरह, तो इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर न्यूज़ वगैरह सब कुछ ये सब वर्क कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी गाइस मैं आपको ये बता देता हूँ कि इसको कैसे इंस्टॉल करना है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ से वाइट मोड कर देते हैं। तो इसकी जो फाइल है उसको आपने डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर लेना है। ये फाइल के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, तो वहाँ जाकर ColorOS7 का जो जिप फाइल है उसको आपने डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद गाइस यहाँ से पावर ऑफ कर देना है और वॉल्यूम अप और पावर की को एक साथ प्रेस करके रिबूट टू रिकवरी कर देना है।
तो यहाँ पर हमारा रिकवरी मोड ओपन हो गया है। यहाँ पर गाइस मैं ऑरेंज फॉक्स रिकवरी यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप चाहे तो इसको भी डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो गाइस आपका जो भी डेटा है उसको यहाँ से बैकअप बना लेना है। तो यहाँ से प्लस बटन पर क्लिक करने के बाद आपका सारा डेटा का बैकअप बना लेना है। बैकअप बन जाने के बाद गाइस यहाँ पर आपको वाइप पे क्लिक करने के बाद सिस्टम डेटा कैच इन सभी को आपको इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ से इसको स्वाइप कर देना है। ये सब हो जाने के बाद अभी आपको सिंपली रोम को यहाँ से इंस्टॉल कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारी जो रोम है वो भी इंस्टॉल हो रही है। तो इसको इंस्टॉल हो जाने के बाद आपको सिंपली सिस्टम को रिबूट कर देना है। तो यहाँ पर गाइस हमारा जो रोम है वो भी इंस्टॉल हो गया है। अभी आपको यहाँ से सिंपली रिबूट सिस्टम कर देना है। तो जैसे ही आप यहाँ पर रिबूट सिस्टम करेंगे तो poco का लोगो आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एंड्रॉयड का बूट एनिमेशन आ जाएगा। तो आप देख ही सकते हैं यहाँ पर एंड्रॉयड का बूट एनिमेशन आ गया है। इसका मतलब कि आपके मोबाइल पर सही तरीके से ये रोम इंस्टॉल हो गई है। अभी आपको 2 से 3 मिनट वेट करना है, ये अपने आप ही बूट अप हो जाएगा। तो यहाँ पर गाइस हमारी जो रोम है वो भी बूट अप हो गई है। यहाँ पर आपको कई सारी लैंग्वेज मिल जाती है, तो आपको जो भी लैंग्वेज पसंद है उसको यहाँ से आपने सिलेक्ट करना है और यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ColorOS7 successfully अभी इंस्टॉल हो चुका है। तो इसी तरीके से गाइस आप भी अपने poco F1 पर ColorOS7 को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर गाइस आपके मन में इसके लिए रिगार्डिंग कोई भी सवाल है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में या फिर डायरेक्टली टेलीग्राम के थ्रू कॉन्टैक्ट करके पूछ सकते हैं। मेरी जो कॉन्टैक्ट डिटेल है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो अगर गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ गाइस ऐसे और भी वीडियोस के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।